Hello भाइयों, एशिया कप का सुपर फोर का थर्ड मैच, जैसा कि आपको जानते हो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच है और दोनों टीम भिड़ने वाली है दूसरी बार। पहला मैच तो यहाँ पे नो रिजल्ट रहा बारिश की वजह से, और दूसरा मैच में भी फुल मतलब चांसेस है कि बारिश हो। फिर भी आपको जब भी मैच हो ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगा, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। सब कुछ A to Z analysis मिलेगा। मैच में क्या होगा, मैच मेरा वीडियो देख के समझ जाओगे मैच में क्या होने वाला है, कौन सी टीम विन करने वाली है। बस आपको लास्ट तक बने रहना है। 10 सितंबर संडे को मैच खेला जाएगा भाई मेरे 3 PM Indian standard time पे प्रेमादास स्टेडियम कोलंबो में। रिजर्व डे रखा गया है, हालांकि अभी अनाउंस नहीं हुआ है। अगर मैच रद्द होता है तो अनाउंस कर दिया जाएगा। बाकी आप मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहे हो 9319409525, व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर लीजिएगा मैच और सेशन से रिलेटेड इंक्वायरी के लिए। टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, विक्रम बजेटिया नाम से टेलीग्राम तो 100% एक्यूरेसी के साथ काम दिया जाता है, वहां पे आप ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच है तो बिल्कुल आपको ये मैच टेलीग्राम पे आएगा तो जरूर ज्वाइन कीजिए। रेनी वेदर है जैसा कि जानते हो। अब हम बात करेंगे दोस्तों, जैसा कि देख सकते हो हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या है दोनों टीम के बारे में। तो देख सकते हो भाई मेरे हेड टू हेड दोनों टीम अभी तक 128 बार भिड़ चुकी है और 55 इंडिया ने जीता है, 73 पाकिस्तान ने जीता है। थोड़ा पाकिस्तान का ओडीआई में रिकॉर्ड अच्छा है बोल सकते हो, लेकिन हेड टू हेड इस वेन्यू पे एक मैच हुए हैं और पाकिस्तान ने एक जीता है डिबेट का एक। तो बात करेंगे प्रेमादासा स्टेडियम कोलंबो में 2004 का हुआ था मैच और पाकिस्तान ने 300 रन बनाए थे, इंडिया 241 पे ही रुक गई थी team. Recent match India versus Pakistan का 2019 का वर्ल्ड कप देखा गया था, जिसमें से इंडिया ने हराया था पाकिस्तान को और 18 जून 2017 पाकिस्तान जीती थी। मतलब कि जब भी दोनों टीम का मैच होता है एक बहुत अच्छा मुकाबला होता है, महामुकाबला होता है। अगर हम एशिया कप का रिकॉर्ड देखेंगे, 16 मैच दोनों टीम भिड़ चुकी है, 16 में से 9 इंडिया ने जीता है, 5 और 6 पाकिस्तान ने जीता है, 1 नो रिजल्ट रहा है। तो काफी यहाँ पे अगर एशिया कप ओडीआई की बात करें, ओडीआई में 13 में से 7 यहाँ पे इंडिया ने जीता है। तो इंडिया एशिया कप में अच्छी लीड कर रही है, अच्छा परफॉर्म कर रही है। रिसेंट फॉर्म जानते हो जैसा कि दोनों टीम नेपाल से मैच ही जीती थी और उसके बाद दोनों टीम का मैच नो रिजल्ट हुआ था, लेकिन पाकिस्तान सुपर फोर का एक मैच जो कि बांग्लादेश से जीत के आ रही है, मुल्तान लाहौर स्टेडियम में मैच खेला गया था। और पाकिस्तान लेटेस्ट सीरीज और जो कि जैसा कि आप जानते हो लेटेस्ट सीरीज पाकिस्तान ने खेला था अफगानिस्तान से श्रीलंका में ही और जीती थी मैच। बात करेंगे इस पिच पे 129 मैच प्रेमादास में हो चुके हैं। बैटिंग फ्रेंडली पिच, बैटिंग यहाँ पे फर्स्ट 75 और 54 सेकंड जीती है। काफी स्पिन को मदद मिलता है, थोड़ा स्लो विकेट होने के कारण इस पिच पे स्लो विकेट मतलब फर्स्ट इनिंग में बैट करना आसान होता है as compare to second inning. एक प्रेशर गेम है जैसा कि जानते हो, टॉस में डेफिनेटली इस पिच पे फर्स्ट बैट के साथ उतरेगी, लेकिन रेनी कंडीशन, अगर रेनी कंडीशन बारिश आती जाती है तो सेकंड बैट को बेनिफिट मिलेगा, तो ये बहुत डिपेंड करेगा। रेन नहीं रहेगा तो जरूर फर्स्ट बैट के साथ टीम आएगी।
बिलो 200 में 21 मैच लगे हैं, 200 से 249 51 मैच, 250 से 299 36 मैच, अबव 321 मैच लगे हैं। प्रेमादासा स्टेडियम हालांकि स्लो विकेट का अभी भी मैच हो रहा है बांग्लादेश वर्सेस श्रीलंका का, तो स्लो विकेट है जैसा कि आप जानते हो, स्लो विकेट के लिए प्रेमादासा स्टेडियम जाना जाता है। यहाँ पे स्कोर करना बहुत मुश्किल होता है और अगर स्कोर 250 लग जाए तो काफी यहाँ पे चांसेस है डिफेंड होने के चांस बन जाते हैं। बात करेंगे team news, Jasprit Bumrah join left किए थे, ज्वाइन करते केएल राहुल भी आ चुके हैं, दोनों प्लेयर आ चुके हैं, टीम को काफी यहाँ पे मजबूती मिलेगी। रोहित शर्मा स्क्वाड को लीड कर रहे हैं, पाकिस्तान का बाबर आजम स्क्वाड के लिए प्लेइंग 11 में कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा नहीं। प्लेइंग 11 इंडिया के और इनको रिकॉर्ड एनालिसिस हम देखेंगे इंडिया की तरफ से। जैसा कि जानते हो रोहित शर्मा ने ये भी श्योर कर दिया है कि केएल राहुल उनके साथ ओपनिंग करेंगे। शुभमन गिल थर्ड या फोर्थ नंबर, वो विराट कोहली पे डिपेंड करता है, थर्ड नंबर पे या फोर्थ नंबर पे शुभमन गिल आ सकते हैं। उसके बाद श्रेयस अय्यर या ईशान किशन दोनों में से एक को जगह मिलेगी। श्रेयस अय्यर, हालांकि ईशान किशन पाकिस्तान के खिलाफ मैच में काफी शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिला था और 82 रन बनाए थे। लास्ट ही मैच था पाकिस्तान का, हालांकि वो मैच रद्द हो चुका था। हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर या Mohammed Shami. Shardul Thakur as allrounder perform नहीं कर पा रहे हैं तो मोहम्मद शमी को बॉलिंग अटैक के लिए इस पिच पे लाया जाएगा, हालांकि बॉलिंग फ्रेंडली पिच है। कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह, अक्षर पटेल भी एक ऑप्शन रहता है इस पिच के लिए, स्पिनिंग ट्रैक है तो यहाँ पे मदद मिल सकता है। विराट कोहली का बहुत अच्छा रिकॉर्ड है पाकिस्तान के अगेंस्ट और हार्दिक पांड्या के भी 5 मैचों में 209 रन बनाए, तो काफी अच्छा दोनों टीम का जब भी दोनों मैच होता है तो विराट कोहली और हार्दिक पांड्या की प्लेयर्स के रूप में उभरते हैं। और रविंद्र जडेजा, तीन ऐसे प्लेयर है, काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है जब भी पाकिस्तान के अगेंस्ट मैच हो। केएल राहुल को मत लीजिएगा क्योंकि केएल राहुल जब भी पाकिस्तान के साथ मैच हुआ है उतने अच्छे फॉर्म में दिखे नहीं है। इस पिच पे भी देख सकते हो दोस्तों, हार्दिक पांड्या ने एवरेज स्कोर किया है, हालांकि एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा है एक अच्छा स्कोर इस पिच पे इंडिया की तरफ से अच्छा मैच देखने को मिलेगा इस मैच में। बाकी प्लेइंग 11 आपको देखने को मिलेगा जो कि पाकिस्तान की तरफ से फखर जमान, इमामुल हक, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, आगा इफ्तिखार अहमद, सदाब खान, फहीम अशरफ, शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, हरीश राव। तो दोस्तों मैच काफी अच्छा होने वाला है, टीम काफी, दोनों टीम की बैलेंस है, काफी कलरफुल मैच देखने को मिलेगा, मिस मत कीजिएगा। मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कीजिएगा अपडेट के लिए। तो आप यहाँ पे रिकॉर्ड भी देख सकते हो, ये अगेंस्ट रिकॉर्ड है और ये वेन्यू का रिकॉर्ड है। ज्यादा अपडेट के लिए ये आप स्क्रीनशॉट ले लो, आप बाद में पढ़ लेना ये रिकॉर्ड। हालांकि रिकॉर्ड में आप देख सकते हो फखर जमान अच्छा रिकॉर्ड है एज इंडिया के अगेंस्ट, बाबर आजम का अच्छा रिकॉर्ड है और ऐसे ही नसीम शाह और शाहीन अफरीदी, हरीश राव इंपॉर्टेंस की प्लेयर है।
बाकी जो टीम बना रहे हो भाई मेरे ड्रीम 11 टीम, हालांकि मैंने बना के दिया हूं और टीम काफी बैलेंस बनाया हूं, आप देख सकते हो यहाँ पे, और जो कि टीम मैं दे रहा हूँ काफी बैलेंस बनाया हूँ। आपको यहाँ पे विराट कोहली को टीम में जरूर पिक करना है, हार्दिक पांड्या को पिक करना है। वही बात करेंगे रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी खेलते हैं तो जरूर पिक कीजिएगा। 5 प्लेयर इंपॉर्टेंट है, जरूर लेके चलिएगा। केएल राहुल को ड्रॉप कर लीजिएगा। हालांकि विकेट कीपर में यहाँ पे रिजवान को ले रहा हूँ, रोहित शर्मा, विराट कोहली, बाबर आजम, रविंद्र जडेजा, हार्दिक पांड्या और सद्दाब खान। स्पिनिंग ट्रैक है तो दो इंपॉर्टेंट प्लेयर रविंद्र जडेजा और सद्दाब खान अच्छे करते हुए नजर आएंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन इनके साथ भी जा सकते हो। हार्दिक पांड्या को पाकिस्तान के अगेंस्ट काफी मतलब अच्छा परफॉर्मेंस अगेंस्ट देखने को मिलता है, तो हार्दिक पांड्या को वाइस कैप्टन, जडेजा को यहाँ पे कैप्टन बना रहा हूँ। जडेजा भी अच्छा खेलते हुए नजर आते हैं। मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, शाहीन अफरीदी, हरीश रऊफ, ये आपको बॉलिंग अटैक में हो गया। बैलेंस टीम है। कुछ अपडेट होता है फैंटेसी गुरु अन्ना के नाम से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी मेरा यहाँ पे विक्रम बजट के नाम से टेलीग्राम चैनल है, जरूर ज्वाइन कीजिए। व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे अपडेट दिए गए हैं। वीडियो से तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।